Hello, this is Shiv Tyagi and I welcome you all to this video lecture. इस लेक्चर में हम Election Commission of India cover करेंगे और हमारा MPPSC के लिए जो सिलेबस हम पूरा कराएंगे और इस सिलेबस में जो MPPSC का जो नया सिलेबस है जो 2020 ऑनवर्ड्स चेंज हुआ है, इस ये इस, इस सिलेबस को हम वन बाय वन सीरियल में कंप्लीट प्री एंड मेंस दोनों का कंप्लीट करेंगे। This is something about me, you can read it. Okay, MPPSC pre का जो प्री के लिए जो सिलेबस चेंज हुआ है उसमें टेन मेजर हेडिंग्स हैं। उनमें जो इसमें से जो टेंथ हेडिंग है इसमें national and regional constitution and statutory bodies, इसके अंदर ये ये हमारा टॉपिक है आज का। ओके, uh, देखिए ये जो हमारा Election Commission of India है है ना, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। uh, इसका मतलब ये है कि इसके बारे में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है, है ना। आ, ये पार्ट 15 के अंदर जो आर्टिकल 324 से 329 है, है ना, उससे रिलेटेड है। स्पेसिफिकली आर्टिकल 324 जो है वो ECI Election Commission of India के कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड है, आ, के, के कॉम्पोजिशन से रिलेटेड है। और ये जो आपकी देखिए आपका Election Commission of India है ये 25 जनवरी 1950 को इस्टेब्लिश हुआ है ना, इसलिए ये जो 25 जनवरी है ये नेशनल वोटर्स डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। आ, और ये जो इसका सेलिब्रेशन है ये 2011 से स्टार्ट हुआ है, ठीक है, to mark the commission's foundation day. Okay, first CEC chief election commission जो कमिश्नर जो है सुकुमार सेन थे। First women CEC VS Rama Devi थी। और करंट जो सीईसी हैं वो सुनील अरोरा हैं, करंट ट्वेंटी थर्ड सीईसी। और two other election commissioner are Ashok Lavasa and Sunil Sushil Chandra. Okay, article 324 of the Indian constitution says that ECI is responsible for superintendence, direction and control of the entire process of uh, entire process for conduct of election to parliament. Parliament के अंदर दोनों ही Lok Sabha and Rajya Sabha and the state legislature, है ना, State लेजिस्लेचर के अंदर लेजिस्लेटिव असेंबली और इस legislative council, दोनों ही uh, सारे जो State है India के, इन सभी में लेजिस्लेचर इलेक्शंस को भी ईसीआई कंडक्ट करवाता है। इसके अलावा office of the president and the office of vice president के जो इलेक्शंस हैं वो भी ईसीआई की जिम्मेदारी है। तो देखिए चार हो गए ना, पार्लियामेंट का, State लेजिस्लेचर का, president and vice vice president का। रिमेनिंग देखिए जो जो आपकी म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं एंड पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं, उनके इलेक्शन जो है इलेक्शन कमीशन नहीं करवाता, उनके इलेक्शन State इलेक्शन कमीशन होता है अलग से, वो करवाता है। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। ओके, द कंपोजिशन किस तरह का है इलेक्शन कमीशन का? देखिए इलेक्शन इनिशियल में स्टार्टिंग में जो इलेक्शन कमीशन था इसके अंदर एक ही ये वन सिंगल मेंबर बॉडी थी, वन मेंबर बॉडी थी, जिसके अंदर एक सीईसी होते थे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते थे। प्रेजेंटली इसके अंदर एक सीईसी होते हैं और दो इलेक्शन कमिश्नर ईसीज होते हैं। ओके, uh, सबसे देखिए फर्स्ट टाइम uh, 1989 के अंदर सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर 1989 में election commissioner, two additional commissioner were appointed, लेकिन ज़्यादा दिन तक नहीं रहे, वेरी शॉर्ट टर्म तक ना, जनवरी 1990 तक ही रहे। uh, वापस इसको सिंगल मेंबर बना दिया गया ना। ये क्यों किया गया था, ये एक आ, समझने वाली बात है कि 1989 में दो एडिशनल इलेक्शन कमिश्नर क्यों अपॉइंट किए गए थे, क्योंकि इस साल जो एडल्ट फ्रेंचाइज है इसका जो एज है ये 21 से रिड्यूस करके 18 कर दिया गया था और ये सिक्सटी फर्स्ट जो सी ए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा किया गया था। ओके, तो ये एक है ना, ये जो है ना ये चीज़ आर्टिकल 326 है ना, एडल्ट फ्रेंचाइज के बारे में मेंशन है आर्टिकल 326। तो इस इस आर्टिकल का यूज़ करते हुए जो एज है इसको ट्वेंटी फर्स्ट से कम करके 21 से कम करके 18 कर दिया गया था। आ, तो ज़्यादा देखिए वोटर्स ज़्यादा हो जाएंगे, काम बढ़ जाएगा, है ना। तो ऐसा सोचते हुए दो एडिशनल इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट किए गए थे। और ये देखिए इलेक्शन कमिश्नर और और सीईसी इनको अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ India. ओके, तो उनका खुद का डिसीजन होता है, इसमें कोई उनके लिए कोई बॉडी नहीं है सलाह के लिए, है ना। ओके, फर्स्ट जनवरी 1990 टू थर्टी सितंबर नाइनटीन सॉरी नाइनटीन 93 है ये। आ, इस टाइम तक अगेन इसको सिंगल मेंबर बॉडी बनाया गया था, लेकिन फर्स्ट अक्टूबर 1993 से टू एडिशनल इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट किए गए थे और तब से अभी तक ना, since then it is a three member body. Okay, और मल्टी क्यों, देखिए, because it is a multi member commission, okay, this is now three member commission, तो majority, the decision making is powered by majority vote. Okay okay, देखिए 1993 में एक टी एन सेशन जो है इलेक्शन कमिश्नर थे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे टी एन सेशन, और वो जाने जाते हैं। आ, उन्होंने काफ़ी कोशिश की कि जो हमारा इलेक्शन प्रोसीजर है ये इसके अंदर आ, ये जो आपका आ, जो मेल प्रैक्टिसेस है वो कम हो जाएं, है ना, जो पैसा चलता है, जो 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 बैड प्रैक्टिसेस हैं, है ना, वो कम हो जाए, इसके लिए काफ़ी इन्होंने ट्राई किया। और उसी दौरान ये हुआ कि दो एडिशनल कमिश्नर अपॉइंट किए गए थे, तो इसको इस एंगल, इस नज़रिए से भी देखा गया कि शायद ये जो कमिश्नर है उनकी पावर को कम करने का प्रयास है, क्योंकि देखिए तीन लोग हैं और जब डिस्प्यूट होगा तो मेजोरिटी ऑफ वोट, दो लोग जो वोट करेंगे, जिस तरह वोट करेंगे वो डिसीजन माना जाएगा ना, वो डिसाइड किया जाएगा। तो यहाँ पर उनकी पावर को कर्ब करने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसको देखा जाता है। तो ओके, अभी देखिए अपॉइंटमेंट कौन करते हैं, अभी मैं थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे कि president has the power to select CEC and the ECs, है ना, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर को सिलेक्ट करते हैं प्रेसिडेंट। लेकिन देखिए ये केवल इलेक्ट करते हैं, ये ये सिलेक्ट करते हैं, लेकिन ये आ, उनको रिमूव नहीं कर सकते। रिमूव की एक अलग प्रोसेस है, अभी देखते हैं हम। सीईसी का जो टेन्योर है वो सिक्स ईयर तक होता है और या फिर उनके sixty five year of the age तक होता है। और जो ईसी है उनका टेन्योर सिक्स ईयर या फिर sixty two year of age, whichever is earlier. Okay, देखिए अब अभी थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे कि प्रेसिडेंट अपॉइंट ज़रूर करते हैं लेकिन इनको रिमूव नहीं कर सकते, बिकॉज देखिए election commissioner should be a autonomous body and it should be a free body. Okay, that's why देखिए इसीलिए क्या है कि ये जो है जो सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं ठीक उसी तरीके से सीईसी को हटा सकते हैं, है ना। CEC can be removed from office only through accusation by parliament, that is by impeachment. Okay, और इनका जो सैलरी है एंड अदर पर्क्स हैं वो सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर ही होते हैं, तो रैंक में ये सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर होते हैं, इसीलिए इनको हटाने की प्रोसीजर भी उन्हीं, उसी तरीके से है। आ, अच्छा, इलेक्शन कमिश्नर और रीजनल कमिश्नर जो हैं वो आ, उनको रिमूव करने के लिए सीईसी की रिकमेंडेशन ज़रूरी होती है, उनकी बिना रिकमेंडेशन के आप रिमूव नहीं कर सकते। Advisory jurisdiction and quasi judicial function, देखिए आपका जो इलेक्शन कमीशन है ये क्वासी जुडिशियल फंक्शन भी है इसके पास, है ना, सेमी जुडिशियल, क्वासी जो वर्ड है इसका मतलब है semi judicial. Okay, under the constitution the commission also has advisory jurisdiction in the matter of post election ineligibility of sitting member of parliament and state legislature. अगर इलेक्शन के बाद किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या एमएलए की जो इनएलिजिबिलिटी है, है ना, वो डिसाइड करनी है तो उसमें आ, ये election commission can give advice. Okay, और इसके अलावा एडिशनली सुप्रीम कोर्ट और या फिर हाई कोर्ट में कोई केस है तो वहाँ पर ये अपना एडवाइस दे सकते हैं। The judgment of the commission in all such matter is binding to the president. ये जो हमारा इलेक्शन कमीशन है इनका एक ये ओपिनियन देते हैं और, और, और ये ओपिनियन है उनके डिस्क्वालीफाइड किया जाए या नहीं किया जाए इसको लेके, और इनका ओपिनियन बाइंडिंग होता है। In case of member of parliament ये ओपिनियन प्रेसिडेंट को दिया जाता है, और in case of member of legislative assembly MLA के केस में ये ओपिनियन गवर्नर को दिया जाता है, State के गवर्नर को। आ, दूसरा आ, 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 अगली बात क्या है कि जो कमीशन है उसके पास पावर है to prohibit a candidate who has failed to lodge an account of his election expense within the time and in the manner set by law. Uh, तो see it can prohibit a candidate. Okay, the commission जो है also has the power to remove और reduce the period of such disqualification as also other disqualification under the law. Okay, administrative power क्या है? uh, हमारा जो सी जो इलेक्शन कमीशन है India का, uh, ये टेरिटोरियल एरियाज को डिसाइड करता है। आ, आ, एक देखिए डिलिमिटेशन एक्ट के अंदर, डिलिमिटेशन एक्ट के अंदर इसकी पावर जो है ये इलेक्शन कमीशन के पास है। Over the period time to time जो जो एरिया है एक कॉन्स्टिट्यूंसी का वो चेंज होता है और इस टेरिटोरियल एरिया को डिसाइड करता है हमारा इलेक्शन कमीशन। ओके, और देखिए क्या है कि इलेक्शन कमीशन ऑर्गेनाइज करता है और, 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 और अमेंड करता है, पीरियडिकली अमेंड करता है इलेक्टोरल रोल्स को and register all qualified voters, सभी क्वालिफाइड वोटर के रजिस्टर करना जो है सुनिश्चित करते हैं ये। टू इन ये इलेक्शन की डेट अनाउंस करते हैं, है ना, इलेक्शन के नॉमिनेशन पेपर को स्क्रूटनाइज करते हैं। ये देखिए ये पॉलिटिकल पार्टीज को रिकॉग्निशन देते हैं और उनको इलेक्शन सिंबल देते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ में आपकी जो रीजनल पार्टीज़ हैं और नेशनल पार्टीज़ हैं, दोनों का रिकॉग्निशन इनके द्वारा इलेक्शन कमीशन देते हैं। ओके, ये रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के अंतर्गत ये ये अथॉरिटी इनके पास है। Okay, to act as court for settling dispute, अगर कोई डिस्प्यूट होता है related to the granting of recognition to political parties and allotment of election symbol to them, उस केस में ये कोर्ट का काम करते हैं। अभी देखिए जो समाजवादी पार्टी मुलायम सिंह यादव और उनके बेटे अखिलेश यादव में डिस्प्यूट हुआ था कि जो इनका जो जो सिंबल है वो कौन लेगा, तो उस पर जो डिस्प्यूट का जो आ, आ, के लिए कोर्ट का काम करेंगे election commission. Okay, administrative power क्या है? देखिए Election Commission of India जो है वो इन ऑफिसर्स को अपॉइंट करते हैं। चीफ इलेक्शन ऑफिसर जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के लिए, और डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर को डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, रिटर्निंग ऑफिसर होते हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी लेवल पर, और जो अदर इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर होते हैं जिसको बूथ लेवल ऑफिसर भी बोलते हैं, इन सब का अपॉइंटमेंट इलेक्शन कमीशन के द्वारा किया जाता है। की फंक्शन क्या है? देखिए election commission is considered as guardian for of free and reasonable elections. It issues model code of conduct, है ना, और it regulates political parties and register them for being eligible to contest election. It publishes the allowed limit of campaign expenditure per candidate to all the political parties and also monitor the same. Uh, देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या है इससे रिलेटेड, ईसीआई के बारे में आर्टिकल 324 है। uh, ये कहता है कि there shall be an election commission of India, और इसके कंपोजिशन के बारे में बताता है कि इसके अंदर currently there shall be three member, it is three member body, one CEC and two ECs. Okay, article three three twenty six, it is very important article. This this is related to adult universal adult franchise. Okay, and these are some other article, you can read them. Okay, Uh, uh, some other constitutional provision, provision are like this. Uh, no election to either house of the parliament or either house of the legislature of a state shall be called in question except by an election petition. Election petition के द्वारा ही के, के थ्रू ही हम किसी इलेक्शन पर को क्वेश्चन कर सकते हैं, बिना इसके नहीं कर सकते। और ये जो इलेक्शन पिटीशन है वो आ, आ, State के केस में, State लेजिस्लेचर के केस में हाई कोर्ट में आ, फाइल की जाती है, और एमएलए के केस में, पार्लियामेंट इलेक्शन के केस में प्रेसिडेंट और vice president, okay sorry, parliament और State लेजिस्लेचर दोनों के केस में can only be filed before the high court, और प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के केस में सुप्रीम कोर्ट के आ, में फाइल की जा सकती है ये इलेक्शन पिटीशन। देखिए अच्छा, election commissioner are the election commissioner and E C C E Cs are equal, ये भी एक बड़ा डिस्प्यूट का पॉइंट रहा है। शुरुआत में देखिए एक केस था S S Dhanoa versus Union of India, इसमें बताया गया कि chief election commissioner and and chief election commissioner does not appear to be primus inter pares, that is first among equals, but he is intended to be placed in a distinctly higher position. देखिए 1991 का वर्डिक्ट कहता है कि CEC is higher than the other ECs, but in the TN Seshan versus Union of India uh, verdict 1995, SC held that all these uh, all the all the three member of of the commissions are equal. CEC and the other ECs are equal. Uh, CEC is given the power of recommending the removal of ECs with the intention of shielding them and not to use it against them. अगर देखिए कि CEC के पास पावर है कि वो ECs के के रिमूवल के रिकमेंडेशन कर सकता है, तो ये उसको सुपरसीड नहीं करता, इससे वो सुपरसीड नहीं कर देता है ECs को CEC, बल्कि ये केवल उनको ECs को प्रोटेक्ट करने के लिए किया गया है। Okay, the chief election commissioner and other election commissioner conditions of service act 1991 क्या कहता है? It provide provides that in the case of difference of opinion on any matter, such matter shall be decided by opinion of the majority. जो भी मेजोरिटी है उसके अकॉर्डिंग, मान लीजिए CEC का ओपिनियन कुछ है और जो अदर टू ECs हैं उनका ओपिनियन सेम है यदि, तो जो उनका ओपिनियन माना जाएगा। ऐसा नहीं कि CEC के ओपिनियन को हम ज़्यादा वैल्यू देंगे, मेजोरिटी ऑफ वोट से डिसाइड होगा। Thus the CEC can not override any decision of the commission by himself. तो CEC यहाँ पर की पावर पर चेक है, ये कंट्रोल है थोड़ा। Okay, Independence of the election commission. देखिए किसी भी डेमोक्रेसी में एक इलेक्शन कमीशन जो है उसकी इंडिपेंडेंस बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। अगर वो इंडिपेंडेंट नहीं होगा तो फिर फेयर इलेक्शंस पे एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क होगा। तो जो हमारा आ, आ, इसके लिए जो इलेक्शन कमीशन का जो इंडिपेंडेंस बनाए रखने के लिए कुछ सेफ गार्ड्स हम आ, का प्रोविजंस किया गया है। इनमें से देखिए पहला सेफ गार्ड ये है कि CEC is provided with the security of tenure. इनका टेन्योर की सिक्योरिटी है। Once they are appointed, if they are appointed, he can hold office for six year from the date he assumes office और till he attains the age of 65, whichever is earlier. देखिए वो पहले रिजाइन कर सकते हैं, पर ये उनकी खुद की डिस्क्रिप्शन है। अ, आपके अ, अगर अगर उन्हें हटाना है तो देखिए आर्टिकल 324 का फिफ्थ क्लॉज क्या कहता है कि CEC can not be removed from his office except in like manner and on like ground as a जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। यानी जो आपका इम्पीचमेंट प्रोसेस इनिशिएट करना होगा यदि सीईसी को हटाना है। अपॉइंट ज़रूर कर सकते हैं प्रेसिडेंट, बट प्रेसिडेंट रिमूव नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि प्रेसिडेंट के, के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहे हैं तो वो उनको हटा देंगे, तो उनके पास हटाने का कोई राइट नहीं है, केवल अपॉइंट करने का राइट है। तो इससे क्या होता है कि उसकी जो फ्रीडम है, जो इंडिपेंडेंस है, वो बनी रहती है। देखिए, as far as the independence of commission is concerned, there are some other provisions like, uh, any regional commissioner and election commissioner cannot be removed from office except on the recommendation of CEC. जब तक CEC recommend नहीं कर देंगे किसी इलेक्शन कमिश्नर या रीजनल कमिश्नर जो स्टेट्स के लिए अपॉइंट किए जाते हैं उनको हटाया नहीं जा सकता। The service condition of the CEC cannot be varied to his disadvantage after his appointment. एक बार जो election commissioner, CEC and other ECs are appointed, उसके बाद उनका जो सर्विस कंडीशन है उसको उनके डिसएडवांटेज में आप चेंज नहीं कर सकते। चेंज तो कर सकते हैं पर केवल और केवल एडवांटेज में। उनकी सैलरी और पर्क्स को बढ़ा सकते हैं लेकिन घटा नहीं सकते, ना तो टर्म्स घट, उनका टेन्योर घटा सकते हैं, ना ही उनका सैलरी एंड अदर पर्क्स हैं उनको उनको घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं लेकिन घटा नहीं सकते। Okay, sorry for the disturbance, ये फिर से करना होगा।
Uh, okay, देखिए, uh, now independence of the election commission में सम फ्लॉज भी हैं, कुछ फ्लॉज हैं इसके अंदर। फ्लॉज क्या हैं कि, uh, एक तो ये है कि the constitution has not prescribed the qualification, कोई भी legal, educational and administrative qualification, uh, prescribe नहीं की है कॉन्स्टिट्यूशन में, uh, for the members of the election commission. तो इस, इस केस में किसी भी व्यक्ति को, इन एलिजिबल कैंडिडेट को भी इसमें अपॉइंट किया जा सकता है। प्रेसिडेंट पे के ऊपर है उनको अपॉइंट करना, तो, अ, किसी अपने पसंद के व्यक्ति को वो अपॉइंट कर सकते हैं, क्योंकि क्वालिफिकेशन प्रिस्क्राइब है नहीं। क्वालिफिकेशन प्रिस्क्राइब होती तो उनकी हाँ चॉइस में भी उन्हें कम से कम एक, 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 एक लिमिटेशन होती कि किसको अपॉइंट किया जा सकता है। दूसरा है कि कौन-, देखिए कितना इंपॉर्टेंट बॉडी है और उसके लिए कोई भी क्वालिफिकेशन प्रिस्क्राइब नहीं है, थोड़ा सा ये, अ, ठीक नहीं लगता है। दूसरा है the constitution has not debarred the retiring election commissioner from any further, further appointment by the government. अ, देखिए, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा भी नहीं कोई प्रोविज़न है कि जो इलेक्शन कमिश्नर जो रिटायर हो जाते हैं उनको फर्दर किसी गवर्नमेंट, अ, अ, पोजीशन पर अपॉइंट करने से, अ, नहीं रोका जाता, जाता है, उनको फर्दर अपॉइंट किया जा सकता है, ऐसा कोई प्रोविज़न कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। तो यहाँ भी देखिए कि ये दो मेजर फ्लॉज हैं कि कोई कमिश्नर जो है वो बेनिफिट के लिए जो रूलिंग पार्टी है या जो है ना उनके बेनिफिट के लिए काम कर सकते हैं ताकि उनको बदले में कोई ऑफिस ऑफ द प्रॉफिट मिल सके। तो ये कुछ मेजर फ्लॉज हैं। थैंक्स इसके लिए, देखिए आपने ये लेक्चर सुना उसके लिए थैंक्स। हम क्या कर रहे हैं, MPPSC, अ, का जो 2020 ऑनवर्ड्स जो सिलेबस चेंज हुआ उसके अकॉर्डिंग प्री एंड मेंस के कंप्लीट कोर्स डिज़ाइन कर रहे हैं। वन बाय वन आपको लेक्चर मिलेंगे। यदि आपको इस पर, इस लेक्चर, अ, ECI पर, Election Commission of India पर कुछ एमसीक्यू प्रैक्टिस करना है तो you can go to our website, uh, straightzero, okay. वहाँ पर दीपक सर कुछ, अ, नए, अ, अ, प्रीवियस पेपर्स को लेके और कुछ मॉडल पेपर्स को लेके, अ, टेस्ट पेपर बनाए हुए, आप वहाँ जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। और आगे देखिए आपको इससे रिलेट, रिलेटेड अगर कुछ जो, जो आंसर राइटिंग से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस हैं जो कुछ आए हुए हैं upsc में या आपके MPPSC में या अदर State PSC में जो क्वेश्चन आए हुए हैं ECI से रिलेटेड, अगर नीड होगी, अगर आप लोगों को रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है ये वीडियो, तो अगर आपकी डिमांड होगी, आपको लग, लगेगा, आप बताएंगे, हमें बोलेंगे, तो हम उस पर भी एक, अ, वीडियो बना देंगे। और देखिए जो आपकी Administrative Bodies हैं सिलेबस में, उस पर हम सारा का सारा, अ, वीडियो हम बनाएंगे, अ, अ, सारा सिलेबस हम आपको कंप्लीट करके देंगे। आप जुड़े रहिए और पढ़ते रहिए। Thank you.